आज जिस समय बिहार सरकार के ग्रामिन विकाश मंत्री शर्वन कुमार जी ने जो आरोप लगाया है केंदर पर और हमारे विभाग पर कि गड़िबों का पैसा नहीं दे रहे हैं मैं कहूंगा authenticate करके दें कि पैसा नहीं दे रही है केंदर सरकार पैसा है उनके खाते में और इन्होंने एक लाख पेंटालीस हजार घर वापस कर दिया नहीं लिया 31 मार्ज तक उन्होंने सैंक्सन नहीं किया चिठियां देने के बाद ये वापस हो गया मन्रेगा में इनको सारह 9000 करोर मिला था यूपीए सरकार से हमने मोदी काल में 31000 करोर दिया है और फिर भी ये जूट अफवा पहलाते हैं बिहार की जद्दा को भरम मत पहलाएं बिहा तो आप एक टेगूल पर बैठ करके बहस कर लें कागज के साथ ठीक सवाला अपने पूछा हमने भारत सरकार के मंत्री मानने गिराजबावू से बिल करके दिल्ली के मंत्राले में जा करके उनसे बात किया और वो सभी अपने विभाग के अधिकारियों को बुला करके बादचित किया लेकिन उसका कोई फला फल नहीं निकला सबय सबय पर विहार से हमने पत्र भी लिखते रहा और पक्त भी लिख करके हमने आग्रह करते रहे विहार के गरीबों के हित्मे और उसका भी कोई फला फल नहीं आया और बेगू सराय से सांसद है क्या वहां के गरीब लोगों को सबको घर मिल गया सबको अपना छट मिल गया जराज के गरीबों का हकमारी करने के लिए अगर गिराज बाबु दिल्ली में वैठे हैं तो हमको कोई अतराज नहीं है हम गरीब के बारे में राज सरकार के तरफ स से कोई नो कोई फासला जरूर लेगे कि ये गरीबों काहित नहीं हो कि ये लो मुझा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुढ़निया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाएं अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुढ़निया में हम रहेंगे कहा? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुढ़निया में घर ले लिया है पुढ़निया के e-homes panorama में पुढ़निया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के संग अड़े अड़े आप क्यों मूनिठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पुढ़निया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined